rambilas paswan के निधन के बाद राज्यसभा की खाली पड़ी सीट पर उपचुनाव होने हैं। अब ऐसे में बिहार में इसको लेकर राजनीति तेज हो गई है, एक और बड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं अभिषेक तिवारी, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। बिहार में rambilas paswan के निधन के बाद से ही राज्यसभा की एक सीट खाली पड़ी है, उसको लेकर राज्यसभा के उपचुनाव होने हैं। अब इसी के मद्देनजर राजनीति भी बड़ा दिलचस्प खेल मोड़ ले चुकी है। जिस प्रकार से chirag paswan अभी बीते दिनों यानी कि कल ही एक बयान देते हैं और sushil kumar modi को समर्थन करने का दावा करते हैं। सुनिए चिराग ने अपने इस बयान में क्या कुछ कहा था।
सुशील मोदी का नाम आगे किया गया, समर्थन करेंगे?
नहीं, बिल्कुल समर्थन करेंगे। और देखिए, लोक जनशक्ति पार्टी ने, हम लोगों ने कभी भी आ, हम लोगों ने इस चीज़ को लेकर हम लोगों ने नहीं कहा, भारतीय जनता पार्टी की वो सीट थी और भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से स्वतंत्र है कि अपनी तरफ से वो किनको प्रत्याशी बनाना चाहती है।
राज्यसभा उपचुनाव के लिए रातों रात अब समीकरण बदल गए हैं। जिस प्रकार से अब खबरें मीडिया में लगातार चलाई जा रही हैं, उसके अनुसार यह माना जा रहा है कि RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव खुद chirag paswan से अब बातचीत कर रहे हैं। जी हां, एक बार फिर से महागठबंधन के पले में rambilas paswan की जो पार्टी है वो जा सकती है। जिस प्रकार से अभी LJP के सुप्रीमो chirag paswan है और chirag paswan से लगातार लालू प्रसाद यादव बातचीत कर रहे हैं, लगभग यह तय माना जा रहा है कि chirag paswan की माता श्री को लालू प्रसाद यादव राज्यसभा भेजने के मूड में है। यानी महागठबंधन के तरफ से rambilas paswan की पत्नी रीना पासवान को उम्मीदवार बनाया जा सकता है। वहीं एनडीए गठबंधन के तरफ से sushil kumar modi का नाम सामने किया गया है। आपको बता दें कि 2019 में जो फॉर्मूला सेट किया गया था, अब उस पर एनडीए गठबंधन अमल नहीं कर रही है, क्योंकि बिहार में अब एनडीए गठबंधन का हिस्सा chirag paswan की पार्टी यानी लोजपा नहीं रही। तो महागठबंधन के तरफ से अब खबर जिस प्रकार आ रही है उसके अनुसार माना जा रहा है कि एक बार फिर से rambilas paswan की पत्नी रीना पासवान को महागठबंधन का उम्मीदवार बनाया जा सकता है राज्यसभा चुनाव के लिए। अब अगर ऐसा होता है तो आप जरा सोचिए कि क्या chirag paswan इन बातों को लेकर मान जाएंगे। chirag paswan जिस प्रकार से एनडीए गठबंधन को लेकर बिहार में रणनीति बनाते हैं और केंद्र की रणनीति को लेकर के अपने आप को मोदी का हनुमान बताते हैं, वैसे में मोदी के कट्टर विरोधी कहे जाने वाली बिहार की बड़ी पार्टी RJD है और RJD के खेमे से उनकी माता को अगर राज्यसभा भेजने के लिए उम्मीदवार बनाया जाता है तो chirag paswan की कितनी रजामंदी होगी। वैसे एक तरफ बात दूसरी है कि राज्यसभा भेजने के लिए किसी भी गठबंधन के पास 243 विधानसभा सीटों वाली बहुमत में 122 सीटों का होना जरूरी होता है। अब ऐसे में महागठबंधन का पलड़ा भी कतई कमजोर नजर नहीं आता। जितने विधायकों का समर्थन महागठबंधन को है और जितने विधायकों का समर्थन एनडीए गठबंधन को है, ऐसे में माना यह जा रहा है कि राज्यसभा का उपचुनाव भी बड़ा दिलचस्प होगा और एक बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। हालांकि रणनीति किसकी क्या होगी यह तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन फिलहाल RJD के तरफ से RJD सुप्रीमो अगर chiraj paswan को मनाने में कामयाब हो जाते हैं तो RJD के एक तीर से दो निशाने होंगे। एक तो जदयू के दबाव में चिराग बीजेपी chirag paswan को दरकिनार कर रही है, इस प्रकार का एक संदेश लोगों के बीच जाएगा, और दूसरा जो अति पिछड़े वर्ग हैं, जो पासवान जाति के वोटर्स हैं, उनको लुभाने में RJD कामयाब हो जाएगी। हालांकि देखने वाली बात है कि लालू प्रसाद यादव और चिराग के बीच चल रही जुगलबंदी किस प्रकार किस तरफ का करवट लेती है। क्या चिराग लालू प्रसाद यादव के द्वारा जो अनुरोध है उसको मान जाएंगे, या फिर chirag paswan एक बार फिर से एनडीए गठबंधन के समर्थन में राज्यसभा सुशील मोदी को पहुंचाने में मदद करेंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।